दोस्तों, आज के इस Episode5 में मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ distributed P2P network in blockchain किस तरह से काम करता है, क्या पूरा मैकेनिज्म होता है, इसको हम समझेंगे इस वीडियो में और आपको बताएंगे सारा कुछ कैसे वर्क करता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और ये Episode5 है, इससे पहले वाले जो चार एपिसोड यदि आपने ना देखे हो तो उनको जरूर देख कर आइए, वरना आपके समझ में नहीं आएगा कुछ भी। तो चलिए यहाँ पे इस हिंदी के वीडियो को बिना बिंदी लगाए स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे पहला यहाँ पे टॉपिक है Immutable Ledger. हमने यहाँ पे समझा था, पहले एपिसोड में समझा था कि Immutable technology है ये ब्लॉकचेन, ठीक है ना। Immutable technology Immutable है और ट्रांसपेरेंस है और डिसेंट्रलाइज है। तो यहाँ पे इम्यूटेबल ये क्यों है, क्यों इसकी ज़रूरत पड़ी, इसका हम तनिक आप ज़रा यहाँ पे विस्तार से यहाँ पे चर्चा करते हैं, क्योंकि चर्चा पे पर्चे बटने भी चाहिए, है ना। तो पहले के ज़माने में क्या होता था, पहले के ज़माने में क्या आज भी होता है यदि देखा जाए तो। तो यहाँ पे क्या होता था, कोई भी मान लीजिए हमें यहाँ पे घर खरीदना है, जैसे यहाँ पे आप सामने देख लीजिए एक यहाँ पे मकान है और यहाँ पे ये घर खरीदना है आपको। हम क्या करते हैं, हम उसको पैसे देते हैं, पैसे देने के बाद यहाँ पे कागजात बनते हैं, जैसा कि यहाँ पे देख लीजिए। उसके बाद पैसा सीधे यहाँ पे आपके जैसे ही बैंक में जाता है वैसे ही आपको ये घर मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या हो, ट्रेडिशनल लीजर में क्या होता था, मैं आपसे पहले भी कह रहा हूँ, पिछले चार एपिसोड देख कर आइए तब आपके समझ आएगा। तो यहाँ पे ट्रेडिशनल लेजर में क्या होता है, आप यहाँ पे किसी भी अपनी ट्रांजैक्शन को या फिर आप कोई भी खाता को आप एक डायरी में स्टोर कर लेते हो या फिर किसी पर्चे पर किसी वकील या किसी के द्वारा लिख लेते हो। क्या हो यदि बाढ़ आ जाए, यदि वो कागज़ बह जाए, यदि वो कागज़ किसी तरह से किसी प्राकृतिक या अप्राकृतिक आप या नेचुरल या अननेचुरल तरीके से वहाँ पे कागज़ जो है डिस्ट्रॉय हो जाए, तो आपकी जो संपत्ति है या फिर आपने जो भी खरीदा था, क्या आपके पास कोई प्रमाण रहेगा? चलिए मैं इसका ज़रा थोड़ा और इसके ऊपर एग्जांपल ले लेता हूँ। मान लीजिए कोई कंपनी ऐसी है या फिर कोई वकील ऐसा है या फिर कोई गवर्नमेंट ऐसी है जो अपने कागजात को वो लीजर की तरह यानी कि कॉपी पर ना लिख करके इंटरनेट पर रखती है। तो इंटरनेट पर रखने का मतलब क्या होता है, क्या इंटरनेट पर रखने का, इंटरनेट पहली बात तो ये इंटरनेट पर रखने का कई तरह से रखा जा सकता है। पहला क्या है, हम इंटरनेट पर ही डाल दें। दूसरा क्या है कि कंप्यूटर में सेव कर दें। तो यहाँ पे कंप्यूटर का नहीं टूट सकता है, कंप्यूटर का हार्ड डिस्क डिस्कनेक्ट नहीं हो सकती है, हार्ड डिस्क का डिस्ट्रॉय नहीं हो सकती है। क्या यहाँ पे जो जिस पे सर्वर पर नेट पर इंटरनेट पर हम स्टोर कर रहे हैं, अभी आगे आपको पता चलेगा, उसको भी डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। लेकिन ब्लॉकचेन हमें यहीं पे एक नई फैसिलिटी प्रोवाइड कर देता है। यहाँ पे सपोज कीजिए ये जो आप ये रेड वाला जो यहाँ पे देख रहे होगे एक ब्लॉक है, ये पूरी ब्लॉकचेन नीचे है, सबसे नीचे वाली लाइन पे फोकस कीजिए। यहाँ पे जो ब्लॉक आपने जो घर खरीदा था उसका मान लीजिए रिकॉर्ड एक ब्लॉक में सेव है जो रेड कलर से है। सपोज कीजिए यदि यहाँ पे कोई हैकर इस ब्लॉक में कोई चेंज कर देता है, तो यहाँ पे हमने पिछले वाले जो पिछला तीसरा एपिसोड था उसमें मैंने क्या समझा समझाया था आपको कि ब्लॉकचेन कैसे काम करती है। तो उसमें मैंने आपको एक एवलांचे इफेक्ट के बारे में बताया था।
यदि मान लीजिए इसमें मैंने एक करोड़ रुपए का घर लिखने को बताया है, यदि मान लीजिए इसमें मैं कोई भी चेंज इस ब्लॉक में करता हूँ, मान लीजिए इस घर में ये मैं ये कर दूँ कि ये घर मैंने इसको दिया ही नहीं, या फिर पैसे मैंने इसको दिए नहीं, कुछ भी मान लीजिए यदि इसमें इस ब्लॉक में चेंज करते हैं, तो मैंने आपको एवलांचे इफेक्ट में क्या बताया था पिछले तीसरे एपिसोड में कि आप कोई भी ब्लॉक में यदि एक बार चेंज करोगे तो पूरा ब्लॉक ही बदल जाता है। जैसे कि ये जो रेड वाला ब्लॉक है उसका जो अगला वाला ब्लॉक होता है, आपको मैंने बताया था कि जो अगला वाला ब्लॉक होगा वो पिछले ब्लॉक से कनेक्ट होता है, क्योंकि उसमें जो हैश वैल्यू है वो रेड वाले ब्लॉक की जरूर होगी उसके आगे वाले ब्लॉक में। उसके बाद फिर ये वाला ब्लॉक अपनी अलग हैश वैल्यू जनरेट करता है। उसके बाद इस तरह से जो पूरे ब्लॉक होते हैं ये सीरियल से एक ना एक हैश वैल्यू हैश वैल्यू करके जुड़े रहते हैं प्रीवियस हैश वैल्यू से, और फिर वो एक हैश वैल्यू अपनी निकाल देते हैं। तो इस तरह से देखा जाए यदि इसमें हम चेंज करेंगे, इसको हम करप्ट करने की कोशिश करेंगे यदि इस वाले ब्लॉक को, तो यहाँ पे पूरी चेन ही डाटा को गलत कर देगी। और चूंकि यहाँ पे मेजोरिटी में जो ब्लॉक होंगे, ये डेटा जो होगा, जो भी यहाँ पे मकान आपने खरीदा वो सभी के पास डेटा पहुँच चुका होगा ऑलरेडी, और यदि इसमें हम कुछ करप्ट कर देंगे तो एक ही ब्लॉक रॉन्ग होगा और पूरी इंफॉर्मेशन जो होगी वो रॉन्ग चली जाएगी और सारे ब्लॉक करप्ट हो जाएंगे। क्योंकि अवलांचे इफेक्ट यही कहता है कि एक ब्लॉक यदि आप चेंज करोगे, कुछ भी एक अक्षर मैंने आपको दिखाया था करके कि एक अक्षर चेंज किया था पूरा हैश वैल्यू बदल गया था, यहाँ तो पूरा डाटा ही गायब कर दिया गया है। तो समझ जाइए कि यहाँ पे पूरी ब्लॉकचेन गड़बड़ हो जाएगी। और चूँकि यहाँ पे मेजोरिटी में यहाँ पे देखा जाए तो ब्लॉक जो होंगे वो सब सब नोड्स के पास, नोड्स या पीयर्स कंप्यूटर्स के पास सब एक डेटा होगा, तो वो कहेंगे कि ये ब्लॉक गलत आ गया है तो इसको अभी राइट करो। तो यहाँ पे जो आपने यहाँ पे करप्ट करने की किसी ने भी कोशिश की होगी तो यहाँ पे ब्लॉक ऑलरेडी ये राइट हो जाएगा और सारी ब्लॉकचेन फिर अगेन उसी पैटर्न में चल पड़ेगी। तो इसीलिए ब्लॉकचेन जो है वो Immutable Ledger कहलाती है टेक्नोलॉजी, और ये इम्यूटेबल होती है, इसमें कोई भी चेंज किसी भी तरह से नहीं किया जा सकता, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे समझ लेते हैं कि अभी मैंने आपको बताया था कि जो डेटा था वो इंटरनेट पर यदि मान लीजिए हम डाल देते हैं तो कुछ लोग सोचते हैं कि इंटरनेट पर पड़ गया तो इंटरनेट पर पड़ गया। मैं आपको बता दूं कोई भी डेटा इंटरनेट पर जब डाला जाता है तो वो सर्वर से कनेक्ट रहता है। जैसे आपने बैंकों में देखा होगा कि सर्वर्स में कंप्यूटर्स होते हैं कई सारे, और आपने सुना होगा कि सर्वर डाउन होए तो कंप्यूटर नहीं चलेंगे। ये सर्वर क्या होता है, ये सर्वर होता क्या है? ये सर्वर एक तरीके से एक मैकेनिज्म होता है जिसमें हाई हाई पावर के हार्ड डिस्क लगे रहते हैं, जो सारे कंप्यूटर्स को जो भी इंफॉर्मेशन मांगते हैं उनको प्रोवाइड करते हैं, यानी कि एक्सेप्ट और रिलीज इस तरह से करते हैं, ठीक है ना। इनपुट और आउटपुट देते हैं। जैसे यहाँ से मान लीजिए मैंने कुछ भी इंफॉर्मेशन मांगी, उस सर्वर पे पास रिक्वेस्ट जाएगी और सर्वर उसको हमें दे देगा, इन बैंक वाले कंप्यूटर्स को दे देगा। लेकिन ये सर्वर यदि किसी तरह से यहाँ पे डिस्ट्रॉय कर दिया जाए तो फिर डेटा तो कुछ रहा ही नहीं। तो इस समस्या का समाधान सिर्फ एक ही है, वो है P to P network. P to P network क्या होता है? Peer to peer network. इस टेक्नोलॉजी को आपको, ये ब्लॉकचेन की टेक्नोलॉजी का दूसरा नाम आप समझ लीजिए। इसमें क्या होता है, ये डेटा किसी एक स्पेसिफिक सेंट्रलाइज एंटिटी के पास ना स्टोर होकर के सभी के पास यहाँ पे होता है सभी नेटवर्क के पास, सभी नोड्स के पास, सभी पीयर्स के पास। जब मैं नोड्स और पीयर्स कह रहा हूँ तो इसका मतलब ये है कि कंप्यूटर्स मैं कह रहा हूँ, तो समझ जाइएगा। तो यहाँ पे सभी नेटवर्क या कंप्यूटर्स के पास ये डाटा होता है, इसलिए blockchain technology है वो एक सेंट्रलाइज नहीं होती, यानी कि ये किसी एक नेटवर्क सर्वर में नहीं है, ये सारे कंप्यूटर्स में डिस्ट्रीब्यूट है, इसलिए इसको डिस्ट्रीब्यूटेड भी कहते हैं। Distributed P two net P network, distributed P to P network in blockchain. चलिए अब हम यहाँ पे समझ लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो पीयर है, यानी कि देख लीजिए इन्हीं को हम नोड्स भी कहते हैं कंप्यूटर्स को। तो यहाँ पे देखिए पूरा जाल बिछा हुआ है और सबके पास डेटा है, है ना, तो इसमें कोई चेंज किया ही नहीं जा सकता। अभी चलिए आपको और डिटेल में समझाते हैं। तो यहाँ पे यहाँ पे एक एग्जांपल मैं लेता हूँ, distributed P to P network in blockchain. क्या है इसका मतलब? डिस्ट्रीब्यूटेड यानी कि सब में डिस्ट्रीब्यूट होता है, और पी टू पी यानी कि peer to peer, पीयर का मतलब कंप्यूटर, नेटवर्क यानी कि जाल, इन ब्लॉकचेन। सपोज कीजिए ये कंप्यूटर्स हैं, कुछ मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, पीयर भी कह सकते हो, नोड्स भी कह सकते हो। यहाँ पे ए कंप्यूटर है, बी कंप्यूटर, सी कंप्यूटर है, डी कंप्यूटर है, ई, एफ, ये इतने पीयर हैं एफ तक। अब हम क्या करें कि एक इसको हम हैक करने का ट्राई करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई एक कंप्यूटर है बी, इसमें इसने कुछ ब्लॉक अपने तरफ से माइन किए, ये इसने देखिए एक चैन पूरी माइन कर ली। हैकर क्या करता है, इसमें से एक ब्लॉक को हैक कर लेता है। मान लीजिए बी वाले जो कंप्यूटर के इतने ब्लॉक में से एक हैक कर लेता है, लेकिन अब आप कहेंगे कि मान लीजिए इसने पूरी चैन को ही, इस पूरी ब्लॉकचेन को ही, मान लीजिए इसने इतने ब्लॉक हैं बी के पास, इसने सारे जो ब्लॉक हैं यहाँ पे एक जब ब्लॉक ब्लॉक बन जाएंगे तो पूरी चैन बन जाएगी, जिसको हम कहते हैं ब्लॉकचेन। तो बी के पास जो ब्लॉकचेन है वही सी के पास ब्लॉकचेन है, वही ई के पास ब्लॉकचेन है, वही एफ के पास ब्लॉकचेन है, वही ए के पास ब्लॉकचेन है, वही डी के पास ब्लॉकचेन है, सबके पास एक ब्लॉकचेन है। हैकर क्या करता है कि बी के ब्लॉकचेन पर अटैक करता है, अटैक करने के बाद ये सारे ब्लॉक को चेंज कर देता है। आप में से कुछ, मैं चाहे पहले एक का एग्जांपल ले रहा था, लेकिन चलिए मैं आप सबका एग्जांपल ले लेता हूं, क्योंकि कुछ लोगों का सवाल ये भी होगा कि यदि सब सारी ब्लॉकचेन को ही हैक कर ले तो फिर क्या होगा, तो मैं उसका भी जवाब यहाँ पे दे देता हूँ। तो मान लीजिए इस बी के पास, बी जो कंप्यूटर है उसके पास इतने, इसने ब्लॉक को माइन किया, माइन करने के बाद पूरा इसका एक ब्लॉकचेन बन गया। अब सपोज कीजिए इसने बी वाली ब्लॉकचेन जो पूरी ही इसको हैक कर लिया, फिर क्या होगा, इसने डेटा यहाँ पे इनक्रप्ट कर दिया। अब ये डेटा आगे जब बढ़ेगा तो सबको इनक्रप्ट कर देगा। एवलांच इफेक्ट तो यही कहता है, मैंने आपको एपिसोड थ्री में बताया था। तो यहाँ पे जब बी बता रहा है कि डेटा कुछ ये अलग है, जबकि यहाँ पे छह कंप्यूटर लगे हुए हैं, जिसमें से एक को हैकर ने हैक किया है। यही चीज़ तो है। मैं एक चीज़ आपको और बता दूं कि पूरी दुनिया में एक कंप्यूटर नहीं है, करोड़ों अरबों कंप्यूटर हैं। यदि आप एक कंप्यूटर को हैक कर लोगे तो आप एक ही तो हैक कर पाओगे, यानी कि हंड्रेड परसेंट में से आप पॉइंट जीरो वन परसेंट ही हैक कर पाओगे, बाकी कहाँ से हैक लाओगे। तो वो उसको कहते हैं हैशिंग पावर, जिसको 51% अटैक वो हम आगे कवर करेंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए, जब मान लीजिए इसने बी को पूरा हैक कर लिया तो पांच यहाँ पे कंप्यूटर लगे हुए हैं, सबके पास ब्लॉकचेन का डेटा है कई है। तो यदि इसने छः में से एक आदमी कहेगा कि डेटा ये अलग है, मान लीजिए छः में से एक हैकर ने हैक कर लिया, बाकी तो पांच कह रहे हैं मेजोरिटी में, मेजोरिटी यहाँ पे मायने रखती है। यदि यहाँ पे छः में से तीन कंप्यूटर कहेंगे कि डाटा ये सही है तो यहाँ पे उसी की बात मानी जाएगी। यहाँ पे मैंने छः का एग्जाम्पल लिया, लेकिन पूरी दुनिया में करोड़ों कंप्यूटर हैं, यानी कि पचास करोड़ तो इसे मान लीजिए, तो पचास करोड़ को Hacker Hack कर पाएगा, पचास करोड़ कंप्यूटर के सर्वर पर जा पाएगा, जा पाएगा नहीं जा पाएगा। तो इसलिए blockchain technology को हैक ही नहीं किया जा सकता है, है ना। तो ये आपको समझ आ गया होगा। मैंने यहाँ पे छः कंप्यूटर का लिया था, लेकिन यहाँ पे मेजोरिटी काम करती है, यानी कि वोटिंग होती है। 51% अटैक इसी को कहते हैं। यदि आप यहाँ पे दुनिया के 50% कंप्यूटर्स को हैक करने में सक्षम हो जाते हैं तो blockchain technology को भी हैक किया जा सकता है, लेकिन ऐसा कभी ना ही हो पाएगा, है ना। इन फ्यूचर हो सकता है हो भी जाए, लेकिन यहाँ पे इसको इसीलिए यहाँ पे हैक नहीं किया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे यदि आपको हैक करना है तो कम से कम मेजोरिटी लाने के लिए आधे से ज़्यादा वोट पड़ने चाहिए, यानी कि आधे से ज़्यादा कंप्यूटर को में गलत डाटा एक ही समय पर भेजना पड़ेगा, जो कि इम्पॉसिबल है, यानी कि blockchain technology को हैक नहीं किया जा सकता। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही जल्द आएगा।